अपने देश में जो जितना बड़ा पत्नी पीडित होता है उतना ही बड़ा कवी बन जाता है तुलसी दास को उनकी पत्नी ने मारा वो महा कवी बन गए काली दास को उनकी पत्नी ने पीटा वो महा कवी बने बहुत जल्दी मैं भी महा कवी बनने वादा और मैं पतनी पीडित हूँ ये बात में छुपाता भी नहीं मेरा हेर स्टाइल ही चीक चीक के बता देता अच्चा मैं सच कह रहा हूँ कई लोग सोच रहे होंगे कि कवी लोग जूट मुट महिलाओं को बदनाम करते हैं मैं घरवाली के पास गया मैंने कहा 500 रुपिया दे चश्मा बनवाना है दूर की नजर कमजोर हो गई वो बोली फोकट में खर्चा मत करो मुझसे खुबसूरत पूरे एरिया में कोई नहीं मैंने कहा उस काम के लिए चश्मा नहीं बनवाना है मैं रात को प्रोग्राम से आता हूं कहीं एक्सिडेंट हो जाए मुझे दूर का कुछ नहीं दिख रहा मेरा कान पकड़के टेरस पे लेके गई उपर उंगली दिखा के बोली वो क्या है मैंने कहा चांद है बोली और कितना दूर देखेगा मेरी शादी नहीं थी मैं अपने कपड़े खुद धोता था एक दोस्त आता था तो डांटता था तो कवी आदमी एक कुर्ता पाईजामा खुद धोता अच्छा नहीं लगता शादी कर ले मैं उसकी बातों में आ गया मैंने शादी कर ली छे महिने के बाद वो फीर आया मैं कपड़ा धो रहा था वो बोला शादी के बाद भी कुर्ता पाईजा मां खुदी धो रहा है मैंने का आग खोल के देख साडी बलावू जे एक शेर की थी शादी नाच रहे थे बाराती नाचने वाला वहां पे हर कोई शेर था खाने वाला शेर था खिलाने वाला शेर था और गाने वाला शेर था बजाने वाला शेर था इतने में देखा एक चूहा वहाँ नाच रहा देख सभी चौके ये कमीना कब शेर था हाथ जोड चूहा बोला आज मैं हूँ शादी शुदा शादी के पहले तो यारों मैं भी बबर शेर था तो शादी के बाद सारे शेर चूहे बन जाते और मेरे साथ क्या हुआ आप सुनो कि करवाचोथ का वरत किया मेरी पत्नी ने बोली वरत करने को नारी सती चाहिए और बड़ा भारी वरत है सब कर सकते नाई से करने के लिए शुद्ध मती चाहिए नई चीजें इस दिन यूज करती हैं सभी नई साड़ी नया हार नई जूती चाहिए मैंने कहा बस करो इतना न कह देना तुम भी पुराने हुए नया पती चाहिए पत्नी से हुई लडाई पिट गए महेश भाई बोले अब मुझे जीना नहीं मर जाना है खासी का फंदा बनाए जल्दी से इस टूल आए बोले अजी सुनती हो चला ये दिवाना है पत्नी ने आके धर लिये दोनों चर्ण तो बोले अब व्यर्थ तेरा मुझे समझाना है पत्नी बोली तुम्हे समझाने की ना मुझे पड़ी जल्दी से जूलो मुझे इस टूल लेके जाना